Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि रक्षाबंधन जो अब की बार 15 अगस्त 2019 को पड़ रहा है, उस दिन शुभ मुहूर्त क्या है भाई की कलाई में राखी बांधने का। हर साल श्रावण मास की पूर्णिमा को रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपनी भाई की कलाई में रक्षा सूत्र बांधकर उनकी लंबी उम्र और सुख की कामना ईश्वर से करती हैं, तो वहीं अपनी जो भाई होते हैं वह अपनी बहन को उसकी रक्षा का वचन देते हैं। इस साल का त्यौहार 15 अगस्त 2019 को मनाया जाएगा। इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार कई मायनों में खास है। इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा का साया नहीं रहेगा। ज्योतिषाचार्यों की माने तो बताया जाता है कि कई साल बाद इस दिन भद्रा का साया नहीं है। भद्रा काल के दौरान शुभ कार्य नहीं किए जाते, इसलिए इस बार राखी बांधने के शुभ मुहूर्त को लेकर बहनें को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही हम आपको यह भी बताना चाहते हैं कि भद्रा काल जो होता है वह बहुत ही अशुभ काल होता है। कहा जाता है कि भद्रा में बहनें भाइयों को राखी नहीं बांधती। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार रावण की बहन ने भद्रा में उसे रक्षा सूत्र बांधा था, जिससे रावण का सर्वनाश हो गया था। इस बार राखी बांधने का मुहूर्त काफ़ी अच्छा है। बहनें सूर्यास्त से पूर्व तक भाइयों को राखी अवश्य ही बांध सकती हैं। इसके अलावा राखी पर इस बार कई शुभ संयोग भी बन रहे हैं। रक्षाबंधन 2019 के दिन श्रावण नक्षत्र, सौभाग्य योग, सूर्य का कर्क राशि में प्रवेश और चंद्रमा मकर राशि में रहेगा। इसके अतिरिक्त रक्षाबंधन के चार दिन पहले गुरु मार्गी होने के कारण यानी सीधी चाल चलेंगे, तो यह बहुत शुभ संयोग माना जाता है। साथ ही रक्षाबंधन गुरुवार के दिन भी पड़ रहा है, तो ये बहुत ही शुभ संयोग माना जाता है। तो आइए जानते हैं रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त, जिस समय काल में बहनें अपने भाइयों को राखी बांध सकती हैं। तो पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 14 अगस्त को पंद्रह बज के पैंतालीस मिनट को दोपहर में हो रहा है और इसका समापन 15 अगस्त को शाम पाँच बज के अट्ठावन मिनट पर हो रहा है। ऐसे में बहनें भाइयों को 15 अगस्त 2019 के सूर्योदय से शाम के पाँच बज के अट्ठावन मिनट तक राखी बांध सकेंगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri Home Remedy subscribe कीजिए।